हेलो बच्चों, कैसे हैं आप सब। मेरा नाम है अखिलेश और मैं आपको अपने YouTube channel InHouse Tuitions में हार्दिक स्वागत करता हूं। बच्चों, आज का टॉपिक है rate of change of velocity और इसको आज हम बहुत डेप्थ से पढ़ेंगे। लेकिन इससे पहले थोड़ी सी रिक्वेस्ट, अगर आपने प्रीवियस वीडियो को नहीं देखी है तो प्लीज़ उन वीडियो को देखिए। Science का जो चैप्टर होता है वो कंटिन्यूएशन में होता है, यहाँ पे मैथ्स की तरह कोई इमीडिएट नया टॉपिक डिस्कशन नहीं होता है। तो यहाँ पे rate of change of velocity समझने के लिए आपको motion, uniform, non uniform, acceleration, velocity, इन सब के बारे में थोड़ी आइडिया होनी चाहिए और कुछ कुछ क्वेश्चन के भी आपके डिस्कशन में होने चाहिए। इसके लिए ऊपर के वीडियो को देखना बहुत इंपॉर्टेंट होता है और इसलिए मैं आपको टॉप राइट कॉर्नर में उसका कंप्लीट लिंक दे दे रहा हूँ, आप वहाँ पे जाके भी कंप्लीट वीडियो को देख सकते हैं। इसके अलावा आप playlist में जाके भी सफल करके भी आप वीडियोस को ज़रूर देख, देख सकते हैं। बहुत सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हमने डिस्कस किए हैं, एवरी सिंगल क्वेश्चन आंसर को हमने डिस्कस किया है, इवन हमने एग्जाम्पल्स को भी डिस्कस किया है। सब आपके बेनिफिट के लिए है, ज़्यादा बड़ा बड़ा वीडियो नहीं है, स्मॉल वीडियोस हैं। आप अगर चाहेंगे तो तुरंत वीडियो को देख के कंप्लीट कर सकते हैं। उस वीडियो में कोई भी आपको दिक्कत आती है तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में उसको बताइएगा ताकि मैं उसको जल्द से जल्द डाउट को क्लियर कर सकूं। चलिए स्टार्ट करते हैं आज का topic rate of change of velocity, इस उम्मीद के साथ कि आपने प्रीवियस वीडियोस को देख ली है। चलिए देखिए, आज का जो आज का जो टॉपिक है वो एक नए टॉपिक के बारे में जिसके बारे में आपने कभी नहीं सुना है। ध्यान से देखिए, इस पैराग्राफ में बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ लिखा है। हमने यूनिफॉर्म और नॉन यूनिफॉर्म पढ़ा था। यूनिफॉर्म motion उस motion को कहा जाता है जहाँ पे सेम डिस्टेंस ट्रैवल होती है सेम इंटरवल ऑफ टाइम पे, और उसी को अगर तोड़ दिया जाए कि अगर सेम डिस्टेंस ट्रैवल नहीं होती है लेकिन सेम इंटरवल में, तो उसे हम कहते हैं नॉन यूनिफॉर्म। एक में सेम डिस्टेंस सेम इंटरवल, एक में सेम डिस्टेंस नहीं इन सेम इंटरवल। ठीक है, तो यहाँ पे देखिए लिखा है during uniform motion of an object along a straight line the velocity remains constant with time. Velocity क्या था? Displacement by time. Velocity का एकदम लास्ट लेक्चर है, velocity को ज़रूर पढ़ के आइएगा। velocity बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। उसका यूनिट क्या होता है, कैसे कन्वर्ट करते हैं, डिफरेंस क्या है स्पीड और velocity में, उसका सारा डिस्कशन हमने लास्ट वीडियो में किया है। तो लिखा है the velocity remains constant with time. ठीक है, टाइम के साथ हमारा velocity क्या होता है, कांस्टेंट रहता है यूनिफॉर्म motion में। क्यों यूनिफॉर्म motion में? क्योंकि यूनिफॉर्म motion कुछ इस तरह से होती है, क्योंकि यूनिफॉर्म motion कुछ इस तरह से होती है, और नॉन यूनिफॉर्म क्या होती है, ऐसी होती है। ठीक है, ऐसे होती है। तो ये जो यूनिफॉर्म और नॉन यूनिफॉर्म में यहाँ पे velocity क्या होती है, कांस्टेंट होती है। क्यों? Because the change in velocity of an object for any interval of time is zero, क्योंकि यहाँ पे कोई चेंज इन velocity नहीं होती है। बच्चों, इसलिए बार बार बोल रहा हूँ, velocity टॉपिक अगर आपने नहीं पढ़ा है लास्ट वीडियो को ज़रूर देखिए, वहाँ पे कंप्लीट डिस्क्रिप्शन है, फिर इस वीडियो को देख देखिए। ठीक है, So the change in velocity of the object for any time interval is zero. यहाँ पे पूरा लीनियर है ना ये, तो यहाँ पे कोई भी चेंजेस नहीं होती। हाउएवर ये हो गया यूनिफॉर्म के लिए। हाउएवर इन नॉन यूनिफॉर्म, ये नॉन यूनिफॉर्म में velocity varies with time, it has different values at different instants. हर एक इंस्टेंस में, यहाँ पे इंस्टेंस में एक वैल्यू होगा, यहाँ से यहाँ तक दूसरा वैल्यू होगा, फिर यहाँ से दूसरा। तो हर एक टाइम इंटरवल में आपके पास डायरेक्शन के साथ जो motion होता है, जिसे हम velocity कहते हैं, उसके लिए डिफरेंट डिफरेंट वैल्यूज होती हैं। ठीक है, so it has different values at different instances and at different point of the path. Different path के डिफरेंट पॉइंट में डिफरेंट डिफरेंट वैल्यूज आपके होते हैं, किसमें? नॉन यूनिफॉर्म में। लेकिन यूनिफॉर्म में ऐसा कुछ नहीं था। सो, ये जो नए नए वैल्यूज हमें मिल रहे हैं, ये the change in velocity of the object during any time interval is not zero. लेकिन यहाँ पे velocity क्या था? ज़ीरो था। यहाँ पे कभी भी velocity ज़ीरो नहीं है, क्योंकि ये हर इंस्टेंस में चेंज हो रही है। तो क्योंकि यहाँ पे velocity हर इंस्टेंस में चेंज हो रही है, तो एक नई टर्म का आविष्कार करना बहुत ज़रूरी है, और उसी के लिए हमने एक नए टर्म का आविष्कार किया, उसे हम कहते हैं acceleration. क्या होता है acceleration? देखिए यहाँ पे लिखा है, to answer such a question we have to introduce another physical quantity known as acceleration, which is measure of the change in velocity of an object per unit time. Non uniform में देखिए यहाँ पे लिख रहा हूँ मैं, नॉन यूनिफॉर्म motion में एन यू एम मैं short में लिखा हूँ पढ़ाने के, आपको समझाने के लिए। नॉन यूनिफॉर्म motion में आपका velocity चेंज होता है, यानी अप भी जाता है और डाउन भी आता है। तो इस अप एंड डाउन को मूव करने के लिए, मेजर करने के लिए हम acceleration का हेल्प लेते हैं। ठीक है, यही वो acceleration है जहां पे velocity का अप एंड डाउन को हम मेजर करते हैं। यानी ये कौन सा मेजर है? ये मेजरिंग क्वांटिटी वहां पे है जहां पे हम एक velocity में acceleration को मेजर करते हैं। ये इसका डेफिनेशन। ठीक है, अब देखिए यहाँ पे लिखा है acceleration क्या है? Change in velocity by time taken. Velocity का जितना चेंज हुआ है, अब चेंज करने के लिए दो चीज़ चाहिए, क्या होता है? एक होता है इनिशियल velocity और एक होता है फाइनल velocity. इनिशियल velocity को हम यू से डिटरमाइन करते हैं, फाइनल को वी में। मैं स्लो इसलिए पढ़ा रहा हूँ, आपने नोटिस किया होगा क्योंकि ये टॉपिक बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, नया टॉपिक है। Motion आपने फिर भी शायद प्रीवियस क्लासेस में पढ़े हैं, लेकिन acceleration शायद आपने नहीं पढ़ा है, शायद क्या आपने नहीं पढ़ा है, खाली आइडिया लगा होगा आपको। तो यहाँ पे इनिशियल को यू से रिप्रेजेंट करते हैं और फाइनल को वी में, और टी को क्या करते हैं?
टाइम होता है टी से। तो हमारा ये हो गया third equation, A is equal to V minus U by T. अब यहाँ से हमें कोई भी एक वैल्यू विथ रेस्पेक्ट टू, यहाँ पे कितने पैरामीटर्स है, एक दो तीन चार, चार पैरामीटर है, चार में से कोई एक हमारे पास अगर नहीं है तो हम कोई भी तीन से चौथे को निकाल सकते हैं with the help of this equation. अब this kind of motion is known as accelerator motion. क्यों? इनका acceleration या तो अप जा रहा है या डाउन जा रहा है। ब्रेक मारना भी एक सॉर्ट ऑफ acceleration है, गाड़ी का स्पीड बढ़ाना भी एक सॉर्ट ऑफ acceleration है। दोनों में acceleration होती है और दोनों में आपका motion में चेंजेस आते हैं। तो उसी acceleration को मेजर करने के लिए इनिशियल जो वैल्यू है और फाइनल वैल्यू के डिफरेंस को टाइम से डिवाइड करने के बाद हमें ये वैल्यू मिलती है। अब बहुत इंपॉर्टेंट, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, क्या लिखा है, the acceleration is taken to be positive if, ये पॉजिटिव कब लेते हैं, with the direction of the velocity and the and negative in if it is in the direction of velocity. यानी जिस तरफ acceleration हुई, अगर acceleration इस साइड हुई और motion भी इस साइड है तो पॉजिटिव, motion इस साइड है लेकिन आपकी acceleration इस साइड है तो साइन नेगेटिव। तो यहाँ पे लिखा है and the negative when the opposite to the direction of velocity. ठीक है, velocity या motion के ऑपोजिट अगर आ जाए acceleration तो नेगेटिव साइन, वरना positive sign. So the SI unit हमें क्या कहता है, बहुत इंपॉर्टेंट है। अभी तक सबके एसआई यूनिट मीटर पर स्क्वायर था, यहाँ पे स्क्वायर का मीटर पर सेकंड का स्क्वायर है। हमेशा मीटर पर सेकंड हमने पढ़ा है, किसका, motion का और velocity का, लेकिन यहाँ पे क्या पढ़ रहे हैं, स्पीड का और velocity का। माफ कीजिएगा मैंने motion कह दिया था, वो स्पीड और velocity होगा। और acceleration क्या होता है, मीटर पर सेकेंड स्क्वायर। ठीक है, अब आते हैं इंपॉर्टेंट टॉपिक में। नेक्स्ट देखिए, इसका मैं डायरेक्टली आपको पहले बता, ये क्वेश्चन को पहले पढ़िए। हम कब कहेंगे कि acceleration है यूनिफॉर्म और कब कहेंगे कि acceleration यूनिफॉर्म नहीं है, यानी नॉन यूनिफॉर्म। तो इसका मैं हिंट यहाँ पे दे रहा हूँ, ये स्टार मार्क है, मैं इसको यहाँ पढ़ाऊंगा, समझ में आएगा। देखिए, if an object travels in a straight line and its velocity decreases और increases by equal amount in equal interval of time, then the acceleration is object is said to be uniform. यानी जब एक motion चल रही है और motion के बीचों बीच आप देख रहे हैं कि जो velocity हमने निकाला है वो इंक्रीज कर रही है, डिक्रीज कर रही है, और जब हम डिफरेंट डिफरेंट इंस्टेंस में इंक्रीज और डिक्रीज का वैल्यू निकाल रहे हैं with the help of acceleration, यानी फाइनल माइनस इनिशियल, तो वहाँ पे आप एक चीज़ देख पाएंगे कि हर बार acceleration का वैल्यू सेम आ रहा है। तो अगर acceleration का वैल्यू सेम आ रहा है तो उसे हम कहेंगे यूनिफॉर्म acceleration. जैसे कि फ्री फॉलिंग, फ्री फॉलिंग में बहुत ही अच्छा एग्जांपल होता है ये free falling body. Free falling body में आप कहीं भी कोई भी पॉइंट में किसी भी टाइम पे इनिशियल और फाइनल को मेजर कीजिए, कोई भी इंस्टेंस ऑफ टाइम पे, मान लीजिए ऐसे फ्री फॉल हो रही है, आपने इस सेकंड में इनिशियल लिया और यहाँ फाइनल लिया, तो यहाँ पे जो वैल्यू आएगी आप तुरंत भी यहाँ पे इनिशियल लीजिए, यहाँ फाइनल लीजिए, ये दोनों वैल्यू आपस में इक्वल होंगी।
अगर ये इक्वल होती है एवरी इंस्टेंस ऑफ टाइम में, उसे हम कहते हैं यूनिफॉर्म acceleration. Acceleration क्या था? इनिशियल और फाइनल जो चेंज होती है कौन से motion में? नॉन यूनिफॉर्म motion में, ठीक है। उसी तरह ऑन द अदर हैंड, देखिए ये एक और आ गया, सेकंड है, on the other hand an object can travel with non uniform acceleration if its velocity changes at non uniform rate. जैसे गाड़ी, आपने पहले जीरो टू सिक्सटी में एक्सलेट किया, फिर सिक्सटी से सेवेंटी में आपने धीरे से acceleration किया, आप जीरो से सिक्सटी में जब गए सपोज, तो आपने इसके लिए फाइव सेकेंड यूज़ लिया, फिर सिक्सटी से आप सेवेंटी जा रहे हैं, उसके लिए आपने मान लीजिए टू सेकेंड लिया, फिर आप सेवेंटी से हंड्रेड जा रहे हैं, उसके लिए आपने बारह सेकेंड लिया। तो ये क्या है? डिफरेंट वैल्यूज़ है, कोई सेम रेट नहीं है, डिफरेंट रेट है, तो इसे हम कहते हैं नॉन यूनिफॉर्म। फॉर एग्जांपल, a car travelling along a straight line increases speed by unequal amount of equal time interval, यानी स्पीड को इंक्रीज कर रहा हूँ अनइक्वल, कभी दस बढ़ा दिया, दस किलोमीटर पर स्पीड इंक्रीज किया, कभी बारह में, लेकिन इंटरवल सेम है, यानी पहले साठ सेकंड, पहले एक सेकंड में मैं, या पहले टेन सेकंड में मैं सिक्सटी किलोमीटर को सिक्सटी किलोमीटर इंक्रीज किया, ठीक है, उसके बाद फिर साठ सेकंड या फिर नेक्स्ट फाइव सेकेंड्स में मैंने उसका जो स्पीड था वो ट्वेल्व या थर्टीन किलोमीटर कर दिया। तो क्या होती ग्राफ हमारी कैसे हो रही है? ये जो acceleration वाली ग्राफ है वो ऐसे रहेगी, है ना, कैसे भी डिपेंड करता जब तक कि यूनिफॉर्म ना हो, यानी नॉन यूनिफॉर्म motion में एक चीज सेम टाइम इंटरवल में अनइक्वल अमाउंट की स्पीड बढ़ी। पहले फॉर एग्जांपल पहले मिनट के लिए सिक्सटी किलोमीटर पर आवर, दूसरे मिनट के लिए फोर्टी किलोमीटर पर आवर, फिर जैसे यहाँ पे मैं लिखता हूँ, जैसे फर्स्ट किलो फर्स्ट मिनट में आपका था twenty kilometre per hour, second minute में twenty two kilometre per hour, third में, थर्ड मिनट में फिर मान लीजिए एटीन किलोमीटर पर आवर, फिर फोर्थ में सिक्सटी किलोमीटर पर आवर। तो ये क्या हो रही है? इंटरवल तो टाइम का सेम है, लेकिन यहाँ पे वैल्यू सेम इंटरवल में नहीं बढ़ रही है। और ये हो गया किसका? Non uniform acceleration, non uniform acceleration. और यूनिफॉर्म acceleration क्या होगा? वन मिनट, टू मिनट, थ्री मिनट और फोर मिनट। यहाँ पे टेन किलोमीटर, यहाँ पे ट्वेंटी किलोमीटर, यहाँ पे थर्टी किलोमीटर और यहाँ पे फोर्टी किलोमीटर। ये क्या है आपका? Uniform acceleration. Same time interval में सेम, सब में दस दस करके ही बढ़े हैं। क्लियर है? ये हमारा इंपॉर्टेंट टॉपिक था, इसी के लिए मैंने क्वेश्चन वन को मार्क कर दिया। ठीक है, कोई भी डाउट हो वीडियो को थोड़ा प्रीवियस जगह पे लेके जाइए, फिर से सुनिए। एग्जाम्पल मैंने दे दिया है नॉन यूनिफॉर्म का, ये एग्जाम्पल है और ये यूनिफॉर्म acceleration का एग्जाम्पल है, ठीक है। तो इंपॉर्टेंट चीज़ क्या पड़ा, rate of change of velocity हमने क्यों निकाला, उसके बाद हमने velocity के बाद acceleration को क्यों लाए, acceleration यूनिफॉर्म में क्यों ज़ीरो रहता है और नॉन यूनिफॉर्म में क्यों बढ़ता कमता है, उसका भी हमने फर्स्ट पैरा में इसका डेफिनेशन पढ़ा। पॉजिटिव कब होता है, नेगेटिव कब होता है, यूनिट क्या है acceleration का, कब यूनिफॉर्म acceleration होगा, कब नॉन यूनिफॉर्म होगा, सबने आपको क्लियरली एक्सप्लेन किया गया। अब देखिए ये क्वेश्चन है example 8.4, बोला है राहुल स्टार्ट कर रहा है अपने बाईसाइकिल को फ्रॉम स्टेशनरी पोजीशन। स्टेशनरी मतलब गाड़ी खड़ी थी, खड़ी थी मतलब velocity कितनी थी, इनिशियल velocity कितनी थी, ज़ीरो। उसके बाद वो पैडल करता है और बाईसाइकिल को के स्पीड को 6 मीटर पर सेकंड में लेके आता है, velocity सॉरी velocity को लेके आता है कितना, 30 सेकंड में। देन अगेन वो या इस ये स्टेप में पहुंचा, यानी ये यहाँ से पहले वो यहाँ पे आया, ये उसका ज़ीरो था, फिर ये ए में आया। ए में करने के लिए उसको कितना टाइम लगा, 30 सेकेंड लगा। इस 30 सेकेंड में वो क्या किया, 6 किलोमीटर पर सेकेंड में उसने इसको यहाँ पे खड़ा किया। अब यहाँ उसने फिर ब्रेक मारा, क्या मारा, ब्रेक। अब इसी ब्रेक में वो 4 मीटर पर सेकेंड में उसका स्पीड को डिक्रीज कर दिया और 5 सेकेंड में वो उसको रेस्ट में लेके आ गया। Bicycle come down at 4 metre in next 5 second, यानी वो रेस्ट में नहीं, इसी स्पीड में लेके आया, यानी जीरो से स्टार्टिंग किया जीरो से और फर्स्ट स्टॉपेज में वो 30 सेकंड में 6 मीटर पर सेकंड उसका स्पीड किया था। फिर 6 मीटर पहुंचने के बाद उसने ब्रेक मारा और ठीक 5 सेकंड के बाद उसकी स्पीड 6 किलोमीटर मीटर पर सेकंड से 4 मीटर पर सेकंड हो गई थी। तो बोला है दोनों केस में, ये केस 1 और केस 2 में उसका acceleration क्या होगा। तो पहले केस में उसकी इनिशियल क्योंकि साइकिल खड़ी थी तो वो ज़ीरो थी, कोई भी स्पीड नहीं थी, और फाइनल क्या किया था वो 6 मीटर पर सेकंड में पहुंचा था। टाइम कितना ले लिया था, 30 सेकंड पहले as per the first condition, ये रहा as per the first condition. तो उसका हम निकाल लिया acceleration equal to final minus initial divided by T, तो हमारा आंसर आ गया 0.2 मीटर पर सेकंड स्क्वायर। दूसरे में क्या था, दूसरे में देखिए इनिशियल कौन सा बनेगा, कहाँ से वो ब्रेक मारना शुरू किया, यहाँ से, यहाँ से उसने ब्रेक, तो ये हो जाएगा उसका सेकंड केस। ये आपका हो गया केस वन, केस वन जीरो से सिक्स, और ये क्या होगा सिक्स से फिर फोर, सिक्स से फिर फोर। देखिए जैसे सिक्स से फोर किया, initial six final four, five second में डिवाइड किया, आंसर नेगेटिव। क्यों नेगेटिव, गाड़ी तो सामने जाई थी लेकिन उसका जो ब्रेक मारा था वो acceleration हमें रिवर्स पोजीशन में दिया, इसलिए उसका minus zero point four metre per second का आंसर। क्लियर है? acceleration सामने था तो पॉजिटिव, acceleration बैकवर्ड है तो नेगेटिव। क्लियर है? इनिशियल पहले क्या था केस वन में, जीरो मीटर पर सेकेंड से कितना किया, सिक्स मीटर पर सेकेंड।
फिर 6 मीटर पर सेकेंड में वो किया कहाँ तक, 4 मीटर पर सेकेंड। यहाँ पे motion राइट साइड थी, acceleration भी राइट साइड थी, क्योंकि उसने स्पीड को इंक्रीज किया। टाइम लिया था उसने 6 या 30 सेकेंड्स। सेकेंड केस में क्या हुआ था, 6 से 4 में आया। इस केस को कंसिडर नहीं करेंगे। सेकंड केस में स्टार्टिंग क्या है, 6, क्योंकि 6 मीटर पर सेकंड अचीव करने के बाद ही वो 4 मीटर पर सेकंड में आया। तो सेकंड केस का स्टार्टिंग क्या है, 6, और 4 उसका एंडिंग। टाइम लिया उसने 5 सेकेंड और वो स्पीड को क्या किया, motion सामने हो रही है लेकिन ब्रेक मारा तो acceleration ऑपोजिट हो गई। ठीक है, क्लियर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, यहाँ पे हमने क्वेश्चन करते हैं। क्वेश्चन नंबर 1 हो गया, क्वेश्चन नंबर 2 देखिए, क्वेश्चन नंबर 2 देखिए, बोला है a bus decreases its speed from 80 kilometre, तो उसका इनिशियल कितना हो गया, यू कितना हो गया, पहले उसका 80 किलोमीटर पर आवर था और उसका वी कितना था, 60 किलोमीटर पर आवर। इनिशियल था, इनिशियल था हमारा 80, ब्रेक मार के उसने किया 60 किलोमीटर और टाइम कितना लिया, 5 सेकेंड, 5 सेकेंड। बोला है acceleration निकालो, तो हमें पता है acceleration equal to V minus U divided by T. तो पहले मैं v माइनस यू को निकालता हूँ। देखिए v माइनस यू क्या होगा, 60 माइनस 80 कितना होता है, 20 किलोमीटर पर आवर। अब क्योंकि ये सेकंड में है, इसको मीटर पर सेकंड में कन्वर्ट करूँ, मैंने आपको लास्ट क्लास में बताया था कि 20 किलोमीटर पर आवर को कन्वर्ट करने के लिए हम क्या करते हैं, मीटर पर सेकंड में कन्वर्ट करना है, क्या करते हैं, दो वैल्यू थी 18 और 5, वेरी गुड, तो 20 इंटू फाइव बाई एटीन, ठीक है, तो फाइव टू ज़ा टेन यानी हंड्रेड बाई एटीन हमारा ये आंसर आ चुका था। ये हो गया हमारा मीटर पर सेकेंड। अब ये मीटर पर सेकेंड हो जाएगा, हम acceleration इक्वल टू ये हमने निकाल दिया v माइनस यू का, पहले हमने निकाला v माइनस यू, फिर उसको कन्वर्ट किया, तो ये हमारा आंसर आ गया। अब acceleration इक्वल टू ये होता है, तो ये हमारा हो गया acceleration v माइनस यू कितना आया, 100 divided by 18 divided by time कितना है हमारा 5 सेकेंड, तो ये हो जाएगा 100 डिवाइडेड बाई 18 इंटू 5, ये हो जाएगा फाइव टू टेन ट्वेंटी, यानी twenty by eighteen is equal to हमारा आंसर आएगा 1.11, ऐसे वन वन चलता रहेगा, 2 metre per second, metre per second square. Acceleration निकालना है। अब यहाँ पे देखिए ये नेगेटिव टर्म था, ये नेगेटिव था ना, माइनस ट्वेंटी जो था नेगेटिव था, तो ये भी हमारा माइनस नेगेटिव, ये भी नेगेटिव, ये भी नेगेटिव, आंसर नेगेटिव, यानी हमारा acceleration कहाँ था, motion यहाँ था, लेकिन उसने ब्रेक मारा था तो acceleration नेगेटिव आ चुका था। क्लियर है। चलिए थर्ड क्वेश्चन देखते हैं।
थर्ड क्वेश्चन बोला है ट्रेन स्टार्ट कर रही है रेलवे स्टेशन में, तो इनिशियल velocity कितना, 0 मीटर पर सेकेंड, और मूव किया यूनिफॉर्म acceleration में एट एन स्पीड ऑफ 40, तो v कितना, 40, 40 किलोमीटर पर आवर। ठीक है, अब यहाँ पे मान लीजिए आप 0 मीटर पर सेकंड को इसको 0 किलोमीटर पर आवर ही कर लीजिए कि कोई कुछ भी हमें दिया नहीं है, हम कुछ भी 0 दोनों में वैल्यू 0 रहेंगे। टाइम कितना लिया उसने, टाइम लिया है उसने 10 मिनट। बोला acceleration निकालो, ठीक है acceleration निकाल देते हैं। Acceleration का वैल्यू क्या था, v minus u divided by t। v minus u पहले निकालते हैं, v minus u निकालेंगे पहले, इसको यहीं पर रहने देते हैं। V minus u क्या हो जाएगा, 40 माइनस 0 क्या हो जाएगा, 40 किलोमीटर पर आवर। कन्वर्ट करना है मीटर पर सेकंड में तो 40 इंटू फाइव बाई एटीन ये हो जाएगा 200 बाई एटीन मीटर पर सेकेंड। तो ये हो गया v minus u। तो यहाँ पे a इक्वल टू क्या हो जाएगा, इसके साथ इसको छोड़ देते हैं यहीं पे, v हमारा आ गया 200, इसको काट के लिखता हूँ मैं, 200 डिवाइडेड बाई 18, फिर टाइम कितना है हमारा 10 मिनट्स, 10 मिनट्स यानी 10 मिनट्स यानी 600 सेकेंड्स, 600 सेकेंड्स। तो ये क्या हो जाएगा 200 डिवाइडेड बाई 18 इंटू 600, ये कटेगा 2 3 सा, तो आंसर आएगा 1 डिवाइडेड बाई थ्री एट ज़ा twenty four, three one three four five, fifty four, one by fifty four. तो आंसर आ जाएगा इसका जीरो पॉइंट, देख लीजिए करके, zero point zero one eight five metre पर सेकेंड स्क्वायर। देख लीजिएगा इसको करके एक बार, ये आंसर है। ठीक है, इनिशियल निकालना है, समझना है इनिशियल क्या है, फाइनल क्या है, टाइम क्या है। किलोमीटर पर आवर है तो उसको मीटर पर आवर पे कन्वर्ट करना है, और अगर मिनट में है तो उसको हमने सेकंड में कन्वर्ट किया। थर्ड क्वेश्चन वैसे ही हमने फाइनल, हम यहाँ पे बच्चे जो गलती करते हैं उनको लगेगा कि 80 किलोमीटर तो बड़ा है तो उसको 80 माइनस 60 करते हैं, नहीं, 80 इनिशियल है और वो ब्रेक मार रहा है, तो ब्रेक मारने पे भी acceleration हुई है लेकिन वो नेगेटिव डायरेक्शन में हुई है, इसलिए इसका माइनस आना कोई ख़राब बात नहीं है। ध्यान से चीज़ों को देखिएगा, एक बार वीडियो को फिर से देखिएगा, बहुत स्लो पढ़ाया मैंने क्योंकि इसके बाद के टॉपिक है उसमें initial velocity, final velocity, uniform acceleration, final, non uniform acceleration, average velocity, average motion या एवरेज स्पीड, सब चीज़ की ग्राफ में डिस्क्रिप्शन में दी जाएगी। ठीक है, उस सब चीज़ को हम जब नेक्स्ट टॉपिक पढ़ेंगे उस नेक्स्ट टॉपिक बहुत इंपॉर्टेंट होने वाली है। ठीक है, उस नेक्स्ट टॉपिक के लिए मैंने प्लानिंग किया है, कुछ डिफरेंट तरीके से करूंगा, देखते हैं प्लानिंग को कैसे एग्जीक्यूट किया जाएगा। ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन हम इसमें पढ़ने वाले हैं, ग्राफ में इसको समझेंगे, ग्राफ से भी क्वेश्चन एग्जाम में आते हैं। ठीक है, तो ये तीन क्वेश्चन आप ज़रूर से ज़रूर ट्राई कीजिए, दो बार तीन बार देखिए, कोई डाउट है तो तुरंत वीडियो का कमेंट में लिखिए।
चलिए तुरंत बैठ के बुक को खोलिए। आपको बुक की रीडिंग करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, इसलिए मैंने आपको पूरा लाइन बाय लाइन पढ़ाया है। यहीं पे फोकस होके बस सुनिए, that is enough for you to make yourself understand. मत पढ़िए वीडियो तो कान में लगा के हेडफोन लगा के देखिए। ऑडियो में कोई दिक्कत है तो मुझे बताइए, क्योंकि मुझे पता है मेरे ऑडियो में थोड़ा एक बजिंग साउंड आता है, वो स्टैटिक साउंड है, वो मैं चेंज नहीं कर सकता। वीडियो थोड़ा सा आपको सपोर्ट मिलने पर मैं माइक को भी पूरा सेटअप को पूरा चेंज करूँगा। तब तक के लिए आप मुझे सपोर्ट कीजिए। वीडियो पसंद है तो लाइक कीजिए, दोस्तों के बीच में सब शेयर कीजिए, जितना हो सके सोशल मीडिया पे इसको शेयर कीजिए और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और bell icon को ज़रूर दबाइएगा ताकि नेक्स्ट वीडियो जैसी अपलोड हो आपको पहले नोटिफिकेशन मिल जाए। ठीक है, यहीं पे रखता हूँ मैं आज की वीडियो ख़त्म करता हूँ। आप खुश रहिएगा, लेकिन हाँ प्रीवियस वीडियो को ज़रूर देखिएगा और यहाँ तक पूरे वीडियोस को कंप्लीट से देखिए, क्योंकि हल्की सी मिस्टेक आपने की और आपको यहाँ पे बहुत चीज़ें देखिए। फिजिक्स का बहुत सिंपल कॉन्सेप्ट है, you should be alert, वरना गया हाथ से। तो डरा नहीं रहा हूँ, आपको समझा रहा हूँ और समझाने के साथ साथ मैं आपको बोल रहा हूँ जैसे मैं करा रहा हूँ वैसे कीजिए, फिर देखिए कितना ईजीली है। फिजिक्स सच में बहुत ईजी है, ठीक है, बस इसमें प्रैक्टिस की ज़रूरत है। ठीक है, चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए खुश रहिए। Have a nice day, bye bye.